जय हिंद दोस्तों, मैं प्रशांत वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल HOTSPOTLEARNING पे। आज हम जो टॉपिक स्टडी करने जा रहे हैं digitalelectronics का है k map, जिसे हम karnough map कहते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है karnough map. K map use क्यों करते हैं, सबसे पहले टॉपिक ये आता है। जैसा कि इससे पिछले वाले वीडियो में हम लॉजिक सिंप्लीफिकेशन में बूलियन अलजेब्रा पढ़े थे। बूलियन अलजेब्रा में क्या किया जाता था कि हमें जितने लॉज थे, और लॉ था, एंड लॉ था, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ था, वो सब लॉ याद करके उन सब लॉ का यूज करके हम जो इक्वेशन हमें दिया जाता, जो इक्वेशन दिया जाता था उसको मिनिमाइज करते थे। उसी के मतलब कि स्थानांतरित करने के लिए, यानी उसको हटाने के लिए हम जो दूसरी टेक्निक यूज करते हैं वो हमारा k map है। k map एक ग्राफिकल टेक्निक होता है जो कि किसी भी फंक्शन को मिनिमाइज करता है। और k map का जो हमें आंसर मिलता है, जो आउटपुट में हमें इसका जो रिजल्टेंट आंसर मिलता है, उसको सबसे मिनिमाइज टर्म बोला जाता है। उसके अलावा उसको मिनिमाइज नहीं किया जा सकता है। लेकिन जो हम बूलियन अलजेब्रा के अनुसार करते थे उसमें अगर आपको लॉ नहीं पता है तो उसके उससे ज़्यादा भी मिनिमाइज कर सकते थे, या फिर जहाँ तक आपको पता है केवल वहीं तक आप कर सकते थे, उससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते थे। और इससे फ़ायदा क्या होंगे जो मिनिमाइज किया जाता है, तो आपको पता है कि जो digitalelectronics है कंप्यूटर बेस्ड होता है, यानी कि ये बूलियन नंबर पे काम करता है, यानी कि ये वन जीरो पे जो कि कंप्यूटर पे काम करता है, बाइनरी डिजिट पे काम करता है। तो उसमें क्या किया जाता है, जो हमारा गेट है वो बिल्कुल आईसी पे बने होते हैं, और आईसी आपको पता है कि ये हार्डवेयर आईसी होती है। तो किसी भी कंप्यूटर या किसी भी लैपटॉप में जितना कम हार्डवेयर यूज किया जाता है उतना ज़्यादा हमें बेनिफिट होता है। तो आगे जाके हम इसको अगर एक्सप्रेशन को स्लो नहीं करेंगे, फिर छोटा नहीं करेंगे, तो उतनी ज़्यादा ही हमें आईसी यूज करनी पड़ेगी उसको ऑपरेशन कराने के लिए। तो उस ऑपरेशन को कराने के लिए हम k map का यूज करेंगे और k map से उसको मिनिमाइज करके कम हार्डवेयर का यूज करेंगे, जिससे हमें सर्किट जो कॉम्बिनेशन होगी वो थोड़ा ईजी हो जाएगी। उसका जो हमें क्या कहते हैं सर्किट का जो हमें कनेक्शन करना होगा वो भी ईजी हो जाएगा, और कम से कम सर्किट को हमें यूज करना पड़ेगा, कम से कम हार्ड को हार्डवेयर को यूज करना पड़ेगा। तो चलिए हम सीखते हैं फिर हम k map को करते कैसे हैं, k map का यूज कैसे करते हैं, इसमें जो हमारे वेरिएबल होते हैं वेरिएबल को मान कैसे देते हैं। हमारे सिलेबस में जो k map है वो टू वेरिएबल है, थ्री वेरिएबल और फोर वेरिएबल दिया गया है। तो उसको हम अच्छे से पढ़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पूरा वीडियो देखना, आराम से समझ में आ जाएगा, ज़्यादा कोई डिस्टर्ब वाली बात नहीं है, आराम से देखना आपको समझ में आएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो पहले हम लेते हैं क्या, दो इनपुट वेरिएबल, यानी कि दो इनपुट क्या होंगे हमारे, ए और बी, ये होंगे दो इनपुट वेरिएबल। इसमें देखते हैं इनका एड्रेस क्या होगा। k map में बेसिकली हमें एड्रेस ही डिफाइन करना होता है कि उनका एड्रेस होता क्या है, और उसी के आधार पे हमें ट्रूथ टेबल बनाया जाती है। या ट्रूथ टेबल के आधार पे एड्रेस हम डिफाइन करते हैं, या फिर एड्रेस के आधार पे ट्रूथ टेबल हम डिफाइन करते हैं। अगर आपको k map दिया है तो उसके हिसाब से तुम्हें एड्रेस देना पड़ेगा, अगर एड्रेस आपको दिया है तो उसके हिसाब से तुम्हें k map बनाना पड़ेगा। तो हम पहले समझते हैं इसके एड्रेस हम बनाते कैसे। तो पहला एग्जाम्पल जो हमारा है, पहला जो एड्रेस मैन्युफैक्चरिंग है वो हमारा टू इनपुट वेरिएबल, जिसमें हम टू इनपुट कौन से कौन से लिए, ए और बी।
तो आपको पता होगा जितने इनपुट होते हैं तो उसमें सेलों की संख्या कितनी होती है, इनपुट पे डिपेंड करता है सेल। तो सेल की संख्या जो होती है इनपुट के मतलब टू की पावर एन होता है। एन क्या हमारा इनपुट है, एन क्या हमारा इनपुट है। जितने इनपुट होंगे उतने ही सेल हमें मिलेंगे। कितने, टू की पावर एन। तो इसमें कितने इनपुट, दो इनपुट है, यानी दो इनपुट है। तो हमें सेल कितने मिलेंगे यहाँ पे, टू की पावर टू, यानी कि फोर सेल हमें बनाना पड़ेगा, फोर सेल हमें बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनेंगे फोर सेल, तो ये हमारा फोर सेल बन रहा है। तो इसमें देखिए अब चार सेल बन गए, एक दो तीन चार, चार सेल इसमें बना लिए गए हैं। अब इसमें हम इसको एड्रेस देंगे, यानी कि इसका नाम देंगे। नाम क्या, इधर हम ए दे दिए, बी दे दिए। अब यहाँ पे आपको इसको डिसाइड करना है कि कौन सा एल एस बी है, कौन सा एम एस बी है, यानी लो सिग्निफिकेंट बिट और हाई सिग्निफिकेंट बिट, यानी एल एस बी और H S B. L S B और एच एस बी हमें इसमें डिफाइन करना रहेगा। तो अगर हम ए को ले लेते हैं एल एस बी, यानी कि लो सिग्निफिकेंट बिट एल एस बी, और दूसरे को ले लेते हैं एच एस बी, यानी हाई सिग्निफिकेंट बिट होता है। तो हम पहले क्या शुरू करेंगे, जो यहाँ पे एच एस बी है तो हम जब लिखेंगे ना तो पहले हम एच एस बी को लिखेंगे, उसके बाद एल एस बी को लिखेंगे। मान लो यहाँ पे हमारा दे दिया zero one zero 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 one zero दिया है, तो इसमें एल एस बी क्या है, एल एस बी हमारा वन है, और एच एस बी क्या है, जीरो है या फिर वन है, क्योंकि जिधर का जीरो तो छोड़ देंगे, लेकिन वन हमारा ये जो होगा ये एच एस बी होगा। तो इसी प्रकार जो पहले हमें लिखना है वो एच एस बी लिखना है, यानी कि इस वाले रो को लिखना है, सॉरी इस वाले कॉलम को लिखना है, उसके बाद हम रो को लिखेंगे। तो देखो दो इनपुट हैं, दो इनपुट तो इससे कॉम्बिनेशन कितने हो जाएंगे, zero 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 one one zero और वन वन होंगे। क्या होंगे, zero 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 one one zero और वन वन, ये कॉम्बिनेशनल हो जाएंगे, मतलब कि हम संभावित जो इसके कॉम्बिनेशन बनेंगे वो जीरो वन जीरो जीरो और वन जीरो वन वन बनेंगे, यानी कि चार ही हमें जो संभावित कॉम्बिनेशन है वो बनेंगे। तो इनको हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। देखो ए वाले में क्या होगा, इधर एक इनपुट है ए, तो एक बार जीरो होगा, एक बार वन होगा। क्या होगा, एक बार जीरो होगा, एक बार वन होगा। और बी में फिर इधर एक बार जीरो होगा, एक बार वन होगा। इससे ज़्यादा तो कुछ हो नहीं सकता क्योंकि एक ही सर एक ही इनपुट है, तो यहाँ पे एक क्या होगा, एक बार जीरो एक बार वन, और यहाँ पे एक है तो एक बार जीरो एक बार वन, यानी जो हमारा एल एस बी उधर एक इनपुट है, एम एस बी में सॉरी एच एस बी में भी एक इनपुट है। इस एच एस बी को कभी कभी एम एस बी भी बोल देते हैं, मैक्सिमम सिग्निफिकेंट बिट, तो उसमें कंफ्यूज मत होना, एस एच एस बी और एम एस बी एक ही चीज़ होता है, ठीक। तो यहाँ पे हम इसको अब देखो पहले वाले जो सेल है ये सेल नंबर एक है, इसको हम देंगे एड्रेस। एड्रेस क्या देंगे, तो पहले हम किसका लिखेंगे, एच एस बी लिखेंगे, यानी एम एस बी लिखेंगे। तो इसमें क्या हमारा दिया है, जीरो दिया, तो इसको लिख देंगे जीरो। उसके बाद क्या लिखेंगे, L S B. L S B क्या हमारा है, जीरो है, तो पहला जो हमारा सेल है उसका क्या आएगा, जीरो जीरो आ जाएगा। दूसरे सेल में आ जाते हैं, इधर दूसरा सेल हमारा है, तो इसमें क्या है, पहले एच एस बी लिखेंगे। एच एस बी हमारा क्या होता है, एच एस बी हमारा क्या है, इसमें जीरो है, और उसमें एल एस बी क्या है, वन है, तो इसको वन लिख देंगे। फिर तीसरे वाले सेल में आते हैं, तीसरे वाले सेल में क्या है, एच एस बी हमारा वन है, वन लिख देंगे। और जो हमारा एम एल एस बी है वो कितना है, जीरो है, तो इसको जीरो लिख देंगे। फिर उसके बाद हमारा आते हैं चौथे सेल में। चौथे सेल में हमारा एच एस बी क्या है, यानी कि इधर से एच एस बी हमारा पहले एच एस बी बी को माने हैं, तो पहले हम वन को लिखेंगे, तो वन हमारा हो जाएगा। उसके बाद एल एस बी जो हमारा वन है, तो हमारा ये वन हो जाएगा।
इसमें ये मैंडेटरी नहीं कि हमको, हम इसी को एल एस बी माने या एच एस बी माने, आप किसी को भी मान सकते हैं। बस हाँ, जिसको एच एस बी मानना उसको पहले लिखना, उसके बाद एम एस सॉरी हाँ उसके बाद एल एस बी लिखना, यानी एच एस बी पहले लिखा जाएगा और एल एस बी बाद में लिखा जाएगा। तो आप जो चाहे वो मान सकते हैं। एल एस बी को जिसको मानना मानना चाहे, ए को माने ए को मान सकते हैं, बी को माने बी को मान सकते हैं, और एच एस बी अगर बी को माने बी को मान सकते हैं, ए को माने ए को मान सकते हैं। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि अगर जिसको एच एस बी मानोगे, जिसको एम एस बी मानोगे, उसी को पहले लिखना पड़ेगा, तो ये याद रखना। तो ये हमारा हो गया। अब इसको हम जैसे आपकी बुक में रिप्रेजेंट किया गया होगा यम के साथ, M zero, M one, M two, M three ऐसे रिप्रेजेंट किया गया होगा। तो उसका मतलब क्या होता है, जो एम जीरो एम वन आता है तो वो यहाँ से लिया जाता है। अब इसका हम क्या निकालेंगे, डेसिमल कोड निकालेंगे। तो जीरो जीरो क्या आता है हमारा, जीरो होता है, तो ये क्या हो जाएगा, एम जीरो हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा हमारा, एम जीरो हो जाएगा। पहला सेल हमारा एम जीरो हो जाएगा। दूसरा जीरो वन क्या होता है, ये होता है हमारा वन होता है, तो ये हो जाएगा हमारा एम वन हो जाएगा। तीसरा हमारा क्या होता है, वन जीरो, यानी एट फोर टू वन से आप देख सकते हैं वन जीरो हमारा क्या है, वन वन जीरो टू आएगा। इसके आगे आप जीरो जीरो लगा सकते हैं, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो वन जीरो हमारा क्या होगा, टू होगा, तो इसको हम क्या लिख देंगे, एम टू लिख देंगे। उसके बाद लास्ट में क्या आता है हमारा, वन वन, वन वन दोनों को करेंगे कितना है, थ्री आएगा, तो इसको क्या लिख देंगे हम, एम थ्री लिख देंगे। यहाँ से आता है हमारा एम टू एम थ्री, और इसका जो हम एड्रेस लेंगे यानी M S B L H B, तो ए इसको ले लिए और ए बी हम इसको ले लिए, एम एस बी और एल एस बी। ये आपको पता होना चाहिए जो k map होता है वो ग्रे कोड पे काम करता है। किस पे, ग्रे कोड पे। आपको ग्रे कोड इससे पहले बता चुके हैं, वो आप अगर नहीं पढ़े हैं तो पढ़ लेना। हम संभावित करते हैं, आशा करते हैं कि आप उसे पढ़ चुके होंगे। और इससे पहले जो आपको बताया गया है कि ग्रे कोड कन्वर्जन वो सब आप पढ़ चुके होंगे, तभी आपको k map समझ में आएगा। तो आपसे ये उम्मीद करते हैं कि आप ये सब पढ़े हैं तभी k map हमारा देख रहे हैं। तो k map में बेसिकली होता क्या है कि हर एक स्टेप में एक कोड का मतलब एक कोड में एक्सचेंज होता है। जैसे मान लो यहाँ पे हमारा क्या था, जीरो था, तो इस बार कितना आ जाएगा हमारा, वन हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे कितना था, जीरो था, इस बार कितना आ जाएगा हमारा, वन हो जाएगा। अब इसी प्रकार हम इसका एड्रेस देते हैं, जो कि आपको इसमें समझ में आ गया होगा। I hope two input variable का एड्रेसिंग तो आपको समझ में आ गया होगा। अब इसमें अगर किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट कर देना कि हाँ डाउट क्या है। जब तक एड्रेसिंग आप नहीं समझ पाएंगे तब तक आप इसमें इनपुट दे के आप ट्रूथ टेबल नहीं बना सकते हैं। तो प्लीज़ इसको एक बार दो तीन बार देखना, आपको समझ में आ जाएगा। तो अब नेक्स्ट पे हम बढ़ते हैं, जिसका नाम होगा टू थ्री इनपुट वेरिएबल, यानी थ्री इनपुट और वेरिएबल में देखेंगे कि क्या होता है। थ्री इनपुट वेरिएबल में आपके एन कितने हैं, एन की वैल्यू क्या हमारा थ्री है। तो कॉम्बिनेशनल सर्किट यानी कि जो हमारे संभावित कॉम्बिनेशन बनेंगे वो कितने बनेंगे, टू की पावर एन, यानी कि कितना बनेंगे, टू की पावर थ्री, यानी कि एट एट हमारे बनेंगे। एट कैसे बनेंगे, जीरो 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 पहला हो जाएगा हमारा, तो ये हमारे हो जाएंगे आठ कॉम्बिनेशन। देखिए चार इधर दिया, चार इधर, zero one two three four five six seven, zero से सेवन तक इसमें आएगा। ये हमारे आठ कॉम्बिनेशन हो गए। अब इसी कॉम्बिनेशन को हम इसमें इनपुट करेंगे किसमें, जो हमारा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है उसमें। तो इसके लिए कितने सेल की जरूरत पड़ेगी हमें, तो टू की पावर एन यानी कि टू की पावर थ्री इक्वल टू हमारे एट, एट सेल की जरूरत पड़ेगी। कितने सेल की जरूरत, तो एट सेल की जरूरत। तो इसी प्रकार हम इसमें सेल बनाएंगे और उसमें हम इनका जो एड्रेस होगा वो एड्रेस को हम इनपुट करेंगे। तो हमारे ये आठ सेल बन गए, इसमें आप देख सकते हैं चार ऊपर बने, चार नीचे बने हैं। तो इसमें हम किसी को भी एल एस बी लेते, ले सकते हैं। तो अगर हम सी को चाहें इसमें सी को एल एस बी ले सकते हैं, एल एस बी हो जाएगा हमारा। और इसको हम एम एस बी या एच एस बी ले सकते हैं, हाई बिट, ठीक है, एच एस बी हो गया और एल एस बी हो गया। तो अब इसमें हम इसका एड्रेस देंगे तो कैसे देंगे, पहले हमारा क्या आएगा, जो इधर ए बी है दो इनपुट हैं तो इसका कॉम्बिनेशन कितना होगा, जीरो जीरो होगा, जीरो वन होगा, वन जीरो होगा और वन वन होगा। ये चार इसके मतलब संभावित कॉम्बिनेशन बनेंगे हमारे। तो उसी प्रकार यहाँ पे हम लिखते चले जाएंगे zero zero, zero one, one zero, one one. तो हम इसको लिख देते हैं। देखो यहाँ पर तो हम लिख दे जीरो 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 वन हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या आएगा हमारा वन एंड जीरो आएगा, वन एंड जीरो। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, इससे पहले हम आपको बता चुके हैं जो k map होता है किस पे काम करता है, ग्रे कोड पे काम करता है। किस पे, ग्रे कोड पे। तो ग्रे कोड में आपको बताया गया है कि जो ग्रे कोड होता है हर एक स्टेप में एक बिट चेंज करता है। तो यहाँ पे देखो वन जीरो के बाद क्या, क्या आ गया, जीरो वन के बाद वन जीरो आएगा, यानी कि दोनों बिट चेंज हो गए। तो ये हर एक स्टेप में एक ही बिट चेंज करता है, तो उसके बाद एक ही बिट हमें चेंज करना है। तो यहाँ पे हम वन को ऐसे रखेंगे और जो जीरो है उसको वन कर देंगे, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा हमारा वन एंड वन आएगा, वन एंड एन, यानी कि जो यहाँ पे आया है उसको हम पहले यहाँ पे लेकर आएंगे, क्योंकि हमें हर एक हर एक स्टेप में एक ही बिट को चेंज करना है। एक ग्रे कोड के अकॉर्डिंग है हमारा, ग्रे कोड का डेफिनेशन पढ़ना, वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ऐसा होता क्यों है। अब उसके बाद अब देखो वन वन यहाँ पे आ गया, तो बचा कौन सा, एक ही कॉम्बिनेशन तो बचा क्या, वन एंड जीरो। तो वन एंड जीरो हमारा इस वाले स्टेज पे आ जाएगा, नहीं चौथा जो सेल हमारा इधर का, उस चौथे सेल का जो एड्रेस होगा वो कितना होगा, वन एंड जीरो होगा। तो इसका फाइनली कितना आएगा, जीरो जीरो हो जाएगा, जीरो वन हो जाएगा, one one and one zero हो जाएगा। ये इस पर कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पे वन वन क्यों आया, क्योंकि ग्रे कोड के हिसाब से यहाँ पे वन वन आया है। ग्रे कोड क्या कहता है, हर एक स्टेप में हमारा वन बिट ही चेंज होता है, अदरवाइज कुछ नहीं चेंज होता है। तो उसके बाद हमारा यहाँ पे आएगा सी, ये तो हमारा कंफर्म हो गया कि हाँ इधर का एड्रेस हमारा यही होगा zero zero one zero one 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 zero. और उसके बाद हमारा सी, सी का एक ही वेरिएबल, तो इसका क्या होगा हमारा जीरो एंड वन होगा। इसमें भी आप देख लें एक बार में एक ही बिट हमारा चेंज हो रहा है, जीरो वहाँ पर था और यहाँ पे हमारा वन आ गया है। अब इन सेल का अगर हम डिजिट दें, सेल का अगर एड्रेस दें तो क्या आएगा, पहले हम क्या लिखेंगे, एमएसबी लिखेंगे, यानी कि एलएसबी या एचएसबी या एमएसबी दोनों एक ही चीज़ है। तो पहले हम लिखेंगे जीरो एंड जीरो, उसके बाद क्या लिखेंगे एलएसबी। तो एलएसबी यानी कि जो पहला हमारा सेल है इसका क्या आएगा, हमारा जीरो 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 हो गया।
इसकी एड्रेस क्या है कि ज़ीरो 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 होगा। उसके बाद दूसरा एड्रेस हमारा क्या होगा, पहले हम क्या लिखेंगे, एच एस बी लिखेंगे जीरो एंड वन। उसके बाद क्या लिखेंगे, एल एस बी ज़ीरो हो जाएगा। उसी प्रकार हम इसका लिख देंगे वन वन एंड ज़ीरो लिख देंगे, और इसका वन ज़ीरो ज़ीरो लिख देंगे। अब बिल्कुल उसी प्रकार जैसे वो अभी तक किए उसी प्रकार नीचे लिखेंगे, पहले हम एच एस बी लिखेंगे जीरो जीरो एंड वन लिख देंगे, और इधर हमारा जीरो वन वन हो जाएगा, वन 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 हो जाएगा। उसके बाद क्या हमारा वन जीरो वन हो जाएगा। ये हमारा ऐसे हो गया। अब इसको देखो हम यहाँ पे बनाए हैं, आप इस ऐसे भी बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। आप इधर को आठ आठ सेल इधर को भी बना सकते हैं, ये भी सही रहेगा। बस आप ये याद रखना जो M S B H S B लेते हो उसी हिसाब से हम रिप्रेजेंट करेंगे। अब इधर हम क्या ले लिए, सी ले लिए, इधर हम ए बी ले लिए, ए बी सी हमारा हो गया। अब इसको हम एच एस बी मान लेते हैं या एल एस बी मान लेते हैं, कुछ भी मान लो, एच एस बी मान लिए और इसको हम एल एस बी मान लिए। तो जो एच एस बी उसको हम पहले लिखेंगे तो वैसे ही आंसर आएगा। तो आप एक ही स्टेप को यूज करो, आप यही स्टेप यूज करो, क्योंकि आगे जब फोर वेरिएबल पढ़ोगे तब आपको यही स्टेप ही पढ़ना पड़ेगा। ये स्टेप आप पढ़ने में फिर कंफ्यूज होने लगोगे। तो ए बी को हमेशा ऊपर रखना, अब उसके बाद सी को नीचे रखना। अभी चार वेरिएबल होगा तो यहीं सी की जगह पर हम डी का यूज कर सकते हैं। तो नीचे हमारा सी डी हो जाएगा, ऊपर हमारा ए बी आएगा। अगर इसको हम वो इसी वेरिएबल के रूप में इसका एड्रेस दें तो कैसे देंगे, उसके रूप में हम अगर एड्रेस दें तो यहाँ देखो जीरो जीरो दिया गया है, तो जीरो मतलब होता है हमारा बार होता है, ए बार हो जाएगा, बी बार हो जाएगा, जीरो जीरो मतलब बी बार हो गया। तो ए हमारा तो वन होता है, तो बार जीरो करने के लिए हमें बार लगाना पड़ेगा, यानी उसका इन्वर्स करना पड़ेगा। तो पहले हमारा क्या आ जाएगा, A bar and B bar आ जाएगा, A bar and B bar. दूसरे हमारा क्या है, जहाँ पे जीरो रखा उसे हम करेंगे ए बार और बी ए है यानी वन है तो हमारा हो जाएगा बी, यानी ए बार बी हो जाएगा। जहाँ पे जीरो वहाँ पे बार लगेगा, यहाँ पे दोनों वन वन है तो यहाँ पे क्या हमारा ए बी आ जाएगा, और यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, ए एंड बी बार आ जाएगा। तो देखो इसका फाइनली हमारा क्या आता है, ए बी आता है, A B A bar B, फिर sorry A bar B bar, फिर A B A bar B, फिर हमारा आता है ए बी, उसके बाद आता है ए बी बार आता है। क्या आता है, A bar B bar, A bar B, A B, A B bar आता है। ये हमारा फाइनली आंसर आता है। उसी के बाद नीचे यहाँ पे दिया गया है क्या, ये सी दिया, तो ये सी बार हो जाएगा और हमारा ये सी हो जाएगा। तो इस प्रकार भी इसका रिप्रेजेंटेशन किया जाता है। अब जैसे मान लो इस वाले सेल का पूछ लिया जाए कि इस सेल का हमारा जो क्या बोलते हैं वेरिएबल हमारा रिप्रेजेंटेशन होगा तो क्या होगा, तो वेरिएबल रिप्रेजेंटेशन हमारा जो होगा तो पहले हम ऊपर से क्या लेंगे, A bar sorry A B bar लेंगे, ए बी बार लेंगे, और इधर से हमारा क्या है, सी है, तो इसका रिप्रेजेंटेशन इस वाले का हमारा हो जाएगा ए बी बार सी हो जाएगा। और अगर आप देखो तो ये भी वन जीरो वन जो लिखा है वन जीरो वन, ये भी ए वन का मतलब ए हो गया। उसके बाद क्या है, बी बार, यानी कि बीच में हम जो बी लिए हैं वो बी बार हो जाएगा, जीरो मतलब बी बार, और सी हमारा इधर का है, सी हमारा वन हो जाएगा। तो आप इस वाले जो हमारे डिजिट दी गई वन जीरो वन से भी हम A bar A B bar C निकाल सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा ए बी बार सी।
अगर इसका आप देखा जाए ग्रे सॉरी उसमें बाइनरी डेसिमल कोड में निकाला जाए तो पहला तो हमारा हो जाएगा जीरो, तो इसको हम क्या लिखेंगे, एम जीरो लिखेंगे। क्या लिखेंगे, एम जीरो। दूसरा हमारा क्या हो जाएगा, ए फोर टू वन हो जाएगा, तो इसको हम क्या लिखेंगे, एम टू। क्या हो जाएगा हमारा, एम टू हो जाएगा। तीसरा हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा फोर एंड टू, ये हो जाएगा एम सिक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एम सिक्स। और ये हमारा क्या होगा, ये हमारा होगा फोर, ये एम फोर। ये देखो आप बाइनरी कोड आपको पता होगा बाइनरी कोड क्या होता है। ये हमारा डेसिमल में क्या है, फोर ही तो लिखा है, तो हमारा सॉरी डेसिमल कोड का फोर ही तो है, बाइनरी डिजिट में लिखा है, तो एम फोर हो जाएगा। उसी प्रकार नीचे क्या हमारा एम वन है, एम वन है, और उसके बाद यहाँ पे क्या हमारा दिया गया है, एम वन के बाद एम थ्री दिया गया है, एम थ्री। तो देखो जीरो वन टू थ्री, और यहाँ पे हमारा क्या आया, टू थ्री के बाद सीधे यहाँ पे आना, चौथे वाले कॉलम में आना, फोर एंड फाइव, ये हमारा हो जाएगा एम फाइव, और six and seven M seven. इसको हम दूसरे ब्लॉक में बना के आपको समझा दे रहे हैं। आप इस वाले फिगर में देखिए, यहाँ पे जो हम बनाया गया है इसमें देखो जीरो जीरो और यहाँ पे क्या दिया गया है, सॉरी यहाँ पे हमारा पहले होगा सी बार, उसके बाद आएगा सी, यहाँ पे पहले सी बार, तो जीरो जीरो और जीरो, तो जीरो जीरो क्या हमारा जीरो हो जाएगा, यानी कि एम जीरो। फिर यहाँ पे हमारा नीचे वाले में आ जाते हैं, दूसरे उसी लाइन में, उसी कॉलम के दूसरे रो में आते हैं, तो हमारा क्या जीरो जीरो वन यानी कि एम वन हो जाएगा, ये एम वन हो जाएगा। उसके बाद जीरो वन जीरो यानी कि एम टू हो जाएगा हमारा, और ये हमारा हो जाएगा एम थ्री। आप देख सकते हैं क्या जीरो वन जीरो वन और वन यानी जीरो वन वन हमारा थ्री ही तो है, तो एम थ्री हो जाएगा यहाँ पे। और उसी प्रकार one one and zero, one one zero हमारा क्या होता है, एम सिक्स होता है, यानी सिक्स होता है तो उसको एम सिक्स लिख देंगे। और उसी पर जब तीनों वन होते हैं, one one and C one, तो हमारा क्या हो जाएगा, एम सेवन हो जाएगा, इसको हम एम सेवन से रिप्रेजेंट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा M four and M five. आप इसको समझ सकते हैं कि हाँ ये आया कहाँ से, ये जो हमारे ऊपर वेरिएबल दिए गए हैं इसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे लिखा गया है। तो हमारा यह था थ्री इनपुट वेरिएबल। इसकी एड्रेसिंग कैसे करते हैं, इस प्रकार करते हैं। अब आगे आपको इनपुट देके वन एंड मतलब सोप एंड मॉस पे हम आगे इनपुट देके आपको समझाएंगे यहाँ इसकी लूपिंग कैसे करते हैं। लेकिन पहले आप, आप ये जानो कि हाँ इसकी एड्रेसिंग कैसे करते हैं। एड्रेस आपको पता चल जाएगा हर एक सेल का, तब आप इसकी लूपिंग अच्छे से कर लेंगे और इसका इक्वेशन भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था थ्री इनपुट वेरिएबल। अब देखते हैं फोर इनपुट वेरिएबल में क्या करते हैं। तो फोर इनपुट वेरिएबल में क्या होगा, जो एन की संख्या हमारी है वो कितनी है, फोर है, एन की संख्या हमारी फोर है। तो सेलों की संख्या क्या होगी हमारी, सेल की संख्या हो जाएगी टू की पावर एन, यानी कि टू की power four is equal to हमारा हो जाएगा सिक्सटीन, यानी इसमें सिक्सटीन सेल बनेंगे। चार कितने बनेंगे, सोलह सेल बनेंगे। और जो वेरिएबल होंगे वो कितने भी होंगे, वो भी टू की पावर एन ही होते हैं, तो हमारा कितना आ जाएगा, सोलह आएगा, यानी कि हमारा फिफ्टीन तक आएगा। कहाँ से, जीरो टू फिफ्टीन तक, जीरो टू फिफ्टीन तक इसमें जो बाइनरी डिजिट आएंगे। चलिए फिर बनाते हैं हम इसका सेल। तो आप इसमें फोर वेरिएबल सेल देख सकते हैं, इसमें कितने सेल बनाए गए हैं, देखो चार चौक सोलह, सोलह सेल इसमें बनाए गए हैं। तो इसकी भी एड्रेसिंग हमें वैसे करना। तो आप ये देख लो, अभी जब हम आपको थ्री वेरिएबल बताए हैं तो उसमें आपको ये बताया गया है तो कि इधर देखो A bar B bar A bar B A B और ए बी बार, इसी प्रकार इधर को तो कर लेंगे, लेकिन अब इधर की बात आती है जो हमारा वर्टिकल है, तो वर्टिकल में क्या है, सी बार डी बार कर देंगे हम। उसी प्रकार सी ए बार बी और हमारा सॉरी सी बार डी हो जाएगा, सी बार डी हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा C D and C D bar हो जाएगा। बिल्कुल सेम उसी प्रकार करना है। और इसमें L S B H S B आप किसी को मान सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। तो हम इसको मान लेते हैं ए, क्या एल एस बी हो जाएगा, एल एस बी और ये हमारा हो गया एच एस बी। तो इसी प्रकार हम इसको जो कॉलम हमारा दिया गया है उसमें हम इसको रिप्रेजेंट कर देंगे, यानी कि इसकी एड्रेसिंग हम दे देंगे। तो पहले एड्रेस की देखो क्या हमारा आएगा, तो दोनों जीरो जीरो हैं तो दोनों जीरो जीरो हो जाएंगे, और इधर हमारा क्या है ये भी जीरो है तो ये दोनों जीरो हो जाएंगे। फिर उसके बाद ये क्या है, ये हमारा जीरो है, मतलब ए बार जीरो हो गया, और बी बार हमारा क्या है, वो जी बी बार, सॉरी यहाँ पे ए बार जीरो और बी हमारा वन है, तो ये वन हो जाएगा। उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा, इधर जीरो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ी सी गलती हो गई, हम इसको एच एस बी मान लेते हैं, इसको क्या मान लेते हैं एच एस बी, इसको हो जाएगा हमारा L S B. L S B को हम बाद में लिखते हैं, यानी कि पीछे लिखते हैं, एच एस बी को हम पहले लिखते हैं। तो यहाँ पे आप करेक्शन कर लेना ये। और उसके बाद क्या हमारा ए बी है, यानी कि दोनों को हम क्या लिखेंगे, वन वन लिखेंगे, one one and zero zero लिखेंगे, वन वन एंड जीरो जीरो। तो इसी प्रकार हम पूरा ये भर लेंगे। तो इसी प्रकार यानी एल एस बी और एच एस बी की तुलना करके हम ये पूरा भर लेंगे, यानी कि जो हमारा एड्रेसिंग है हर सोलह जो सोलह सेल हमारे हैं उन सोलह सेलों को हम एड्रेस दे देंगे क्या, क्या हमारा कौन सा सेल किस पे आता है। तो उसी की तुलना देखो यहाँ पे हम क्या दिए, ए बार बी बार दिए तो उसका क्या लिख देंगे, जीरो जीरो लिख देंगे। ए बार बी जीरो वन हो जाएगा, ए बी वन वन हो जाएगा और हमारा ए बी बार वन जीरो हो जाएगा, यानी कि जहाँ पे बार लगा वो हमारा जीरो हो जाएगा, जहाँ पे बार नहीं लगा वो हमारा वन होगा। तो बिल्कुल सेम वही कॉपी हम यहाँ पे कर देते हैं। अब इसका अगर हम इसका बाइनरी का हम जो बाइनरी डिजिट इसमें दिया गया है इसका अगर डेसिमल कोड निकालें तो हम वो यम के साथ लिख देंगे, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, यम जीरो हो जाएगा, उसके बाद यम वन हो जाएगा, ये ये हमारा ये क्या हो जाएगा यम वन, फिर उसके बाद क्या हमारा जीरो वन वन यानी कि ये आ जाएगा हमारा यम थ्री हो जाएगा, उसके बाद ये हमारा हो जाएगा यम टू। तो उसी प्रकार हम इसको निकालते चले जाते हैं, यम फोर हो जाएगा हमारा, ये हमारा हो जाएगा यम फाइव, ये हमारा हो जाएगा M seven and M six हो जाएगा, एम सिक्स हो जाएगा। और ये हमारे पे क्या आ जाएगा one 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 and zero zero. तो आप देख सकते हैं एट फोर टू वन से हमारा क्या one one and zero zero क्या हो जाएगा आठ चार बारह, तो यम फोर हो जाएगा, यम बारह हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा यम बारह, यम तेरह, यम तेरह हो जाएगा, और ये हो जाएगा यम पंद्रह एंड यम चौदह, यम पंद्रह एंड यम चौदह हो जाएगा। उसके बाद हमारा यहाँ पे आएगा क्या one zero one one, one zero sorry one zero zero zero, तो कितना दिया आठ दिया गया, तो ये हमारा क्या हो जाएगा एम एट, एम नाइन और एम इलेवन एम ट्वेल्व। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जीरो वन, उसके बाद फिर एक कॉलम छोड़ के तब टू आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे ग्रे कोड का यूज किया गया है। देखो यहाँ पे जीरो जीरो था, यहाँ पे एक डिजिट एक डिजिट चेंज किया गया, यानी एक बिट को चेंज किया तो क्या आएगा, जीरो वन हो गया। उसके बाद फिर एक बिट को चेंज किया तो देखो वन को वैसे रखा गया, वन जीरो को वन कर दिया गया है। उसके बाद फिर वन को वन रखा गया, वन को जीरो कर दिया गया। तो यहाँ पे क्या लग रहा है हमारा, ग्रे कोड लग रहा है, ग्रे कोड के हिसाब से इसमें काम किया जा रहा है। और उसी प्रकार इसमें भी ग्रे कोड लगाया गया है। अब उसके हिसाब से जब डेसिमल कोड निकालोगे उन सबका तो कुछ इसी प्रकार हमारा कॉम्बिनेशन बनेगा। तो आप देख सकते हैं zero one three two four five, यहाँ पे आ जाए हमारा seven and six, four five seven six हो जाएगा ये, ठीक। उसे बारह तेरह एंड पंद्रह सोलह eight nine and eleven twelve ऐसे हमारा आएगा। उसी प्रकार इधर भी देख लो क्या हमारा आता है, तो ऐसे इसकी एड्रेसिंग किया जाता है। तो I hope जो फोर इनपुट वेरिएबल है इसकी एड्रेसिंग आपको समझ में आई होगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक था वो इंट्रोडक्शन था। इंट्रोडक्शन आपको k map का इंट्रोडक्शन हो चुका होगा, आपको समझ में आएगा कि k map में करते क्या हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इसकी ग्रुपिंग सिखाएंगे आपको कि हाँ इसका ग्रुप कैसे करते हैं, जब क्वेश्चन आता है उसको अटेंड कैसे करते हैं, ये आप, आप सबको सब समझ में आ जाएगा। तो आप बने रहिए यहीं पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।